पूर्भी ब्यूटेंग फैसंग में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल जोद्री आज हम बात करेंगे तरप्ती डिम्री की कि आप जानते होंगे अरे आप क्यों नहीं जानते होंगे अपने पिच्छर देखियो उसकी सेकेंड हिरो ने द्रप्ती डिम्री अपने इस्कीन का कैर कैसे करती है उनका रूटोईन क्या है और उनकी ग्लोईन इस्कीन का राज क्या है यह मैं आपको बता रहा हूं तो आई शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले बोलना चाहूंगा चैनल आपने अभी तक सब्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्क्राइब कर लें बेल आइकोन की गंटि बजा दें जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आपको बिले तो आई शुरू करत सब्सक्राइब के लिए सबी का दिल जीत लिया फैंस उनकी ग्लोइंग इसकिन के काईल है बहुत सारी लड़कियां उनको फालू करना चाहते हैं कि वह क्या यूज़ करती हैं कैसे यूज़ करती हैं इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं अपनी तोचा को हिल्दी रखन कैसे करते हैं किस तरह अपनी तोचा को हिल्दी रखती हैं तरप्ति के मताबिक उनकी इसकिन केर रूटीन साधरण है उनकी इसकिन सेंसिटिव है इसलिए उने केमिकल यूप्त पोड़क का इस्तिमाल करने पर रियक्शन होने लगता है बे अपने चेहरे को सिंपल क्लेंज से दोती हैं तरप्ति के मताबिक अच्छी और हेल्दी इसकिन पाने के लिए तरह तरह के केमिकल यूप्त ब्यूटी पोड़क्ट्स लगाने के बजाए एक सिंपल और प्रॉपर इसकिन केर रूटीन को फालो करना बेहत जरूरी होता है तोच्छा का ध्यान नहीं रखने पर तोच्छा से जुड़ी कुछ समस्यां भी होसकते हैं क्या लगाती हैं तरप्ति ढिंदी भी आपको बटा जाना तरपती अपनी सिहरे पर मॉसराइजर का इस्तेमाल करती हैं लेकिन मॉसराइजर लगाने से पहले बेर तोच्छा पर बिटामिन सीरम इस्तेमाल करती हैं इसके बार बोदो चेहरे और तुचा पर सन स्कुन का भी इस्तेमाल करती हैं जिस से सूरसे निकलने वाली हाहनीकारक करणों से बचा जा सके वहीं कि रात के skincare routine में भी वो चेहरे पर क्लेंजर से साफ करती हैं इस से तोचा soft glowing बनती है इसके साथ साथ वो एक दिन एक दिन छोड़कर एक दिन रेटिनोल का भी इस्तिमाल करती है तरपति अपने skincare को लेकर किसी प्रकार का समझोता नहीं करती है। तोच़ा को हेल्दी कैसे त्रप्ति ने find's केलिए भीister हेल्दी रखने के लिए कुछ टिपस दिये हैं जो मैँ आपको बता रहा हूँ तोचा को हेल्दी रखने के लिए आपको कम से से कम आठ घंटे की नीद लेना जरूरी है कि इसके साथ ही मेंटल हेल्थ की तुचा पर प्रभाव पड़ता है मेंटल हेल्थ अच्छी तरह से रहने से तुचा भी हेल्दी रहती है इसके लिए आपको निमित तौर पर बर्क आउट और एक्सरसाइज करना चाहिए साथ ही हिल्दी डाइट भी फालू करना चाहिए तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें अबस्त बताएं धन्यवाद